हलो इस्टूडेंस आज हम लोग ग्लास टेंट की मैथमेटिक्स पलेंगे एकसरसाइज 6.3 ट्राइंगल्स हमने आपको मर्क में प्रमे नंबर 6.3, 6.4, 6.5 कहा ता अज शुड़ी करने के लिए फोरा से सहां प्रकाश डालेंगे तब हम एकसरसाइज स्टार्ट करेंगे प्रमे नंबर 6.3 देखिए आपका है कहा गया है या दो त्रुजों में संगत कौन बराबर हैं संगत कौन बराबर दिये गए हैं कहा गया है कि उनके संगत हुजा एक ही अनपात में होती हैं और इसलिए ये त्रुज सम्रूप होते हैं देखिए बच्चों कहने उपर यह है यहां पार दों तरफोज दिये गए हैं ये तुछ ए है ये B है और ये C है और दूसरा अच्छ हमने बना दिया है तरफोज टी, E और F ये बना दिया गया है इसमें आपसे झीवे दिया गया है य जो कौन A बरावर मा लेखे हैं कौन B के बरावर है कौन आपका जो P है वो कौन आपका बराबर है और कौन आपका C है वो कौन आपके बराबर है आपने में कून देख लेंगे यहां पर इसका जो यड़ आएगा रहा गया है कि हम A B upon D E equal to A C upon E F और A C upon D F होगा और कुछ वाका सम्रूप होगा याँ तो A B C सम्रूप जिस सम्रूपर साइन है तो यह सिंगर लाइंग सी आएगी और गुट D E F इगा ना यहाँ जिस सम्रूपर के बराबर है कोई A बराबर D के B बराबर कोई A के और C बराबर F के है तो यहाँ बार कुछ कहोता सम्रूप होगा और प्रमेल कहेंगी हम पोशन सौल करेंगी A B अपान्टी की इकल टू B C अपान्टीया A C अपान्टीया जिस संगत हो जाएंगे उनका बात अपस में बराबर होगा हाँ सम्रूपर ले और इस प्रमे का नाम है Angle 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 यहाँ की प्रमी है यानि की पीमों को जाया है आपके पराबर है या इसी को हम अगर Angle कहें तब भी सही हो जाएगा क्योंकि या किसी धी जितरूपरμαिबे दो कौं अगर बराबर है तो इस तरकों अपने आपों बराबर हो जाएगा ये समरुद्दा की प्रमी है लिगाना मच्छों आप आते हैं एक साथ प्रमी नमबर 6.4 में 6.4 इसका जिस्ट अपोजिट है कहा गया दो त्रभुजों में एक त्रभुज की भुजाएं दूसरे त्रभुज की भुजाओं के सवनुपात तेरे क्यान पात में है उनके शंगतों बराबार होते है इसके दोन त्रभुज समरुप होते हैं यानिकि अब कहा गिया है कि given हो गया या आपका result हो गया है, इसमें कहा गया है, याद AB upon DE, तो BC upon ER, और AC upon DR, कि आपका याद given है, बच्चुम. प्रमे 6.1.4 ये कहती है, अगर AB upon DE, equal to BC upon ER, equal to AC upon DR, तो तरफुच हो जाएगा आपका संगुच, तरफुच A, B, C, जिस संगुच का sign है, तरफुच T, E, F, तो या संगुच हो गया, पंपैस सकते हैं, कि एंगल A, equal to angle D, angle B, equal to angle E, और angle C, equal to angle F, इस प्रमे का नाम है, आपका S, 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 या की प्रमी है, ठीकर आप देगे, साइड, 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 इस्यों बराबर है, AB upon DE, AB side है, BC upon DE, AB side है, BC upon DE, AB side है, और AC upon DE, AB side है, तो तो तीनों तो side है, है, वो समान पात में है, यह प्रमी होगा की, S, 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 या की प्रमी होगा है, Spinder, 4, अब आते हैं में बचो, प्रमी नमबर, 6.5, 6.5 पाइल में आते हैं, इसमें कहा गया है, याद एक त्भुष का A कौन, दूसरे त्भुष के A कौन के बराबर हो, यानि कि मालिके कौन A बराबर कौन D के, समारा, यानि कि ज़िक कहा गये, त्भुष के A कौन, दूसरे त्भुष के A कौन बराबर हो, तथा इन कौनों को अंतरगत करने जो भुजाएं, जो सोर बनना है, यह भुजा A B और A C के द्वारा बनना है, और जो D बनना है, जो D की और D के द्वारा सोर बनना है, तो कहा गयार यह कंदिशन है, तो दोनों त्रभुष सम्रूब होंगे, यानि की यत कोवर A बराबर होगी के, और यहाँ पार A B अपान D E इपल टू A C अपान D F, अगर यह प्रम्याद की है, तो कह सकते हैं कि त्रभुष A B C सम्रूब त्रभुष D E और F और इस का प्रम्य का नाम है S A S, S A S, प्रम्य का नाम है, तो दूश्व आप तीन प्रम्याद की है, तीन प्रम्य नम्बारे आपको प्ताए गई हैं, एंगल, एंगल, एंगल या A A P से इपका महारा चल सकता है, दूसरी प्रम्याद की बताए गई है, अब आते हैं कोशम पर पहले में कागिया बताए कि आदरते 6.34 में दिये त्रिबुजोग के युगमों में से कौन कौन से युग समरूप हैं उन समरूपतात का सवटी को लिखना है यानि कि कौन से प्रमे लग गई है जो आपको उने तिये प्रमे बताई हैं उनी में से कोई नो कोई प्रमे अब अवस्य देगे कोड A दिया 60, B दिया 80 और C दिया 50 डिग्री, दूसरे फीगर में दिया गया है P दिया 60 डिग्री, Q दिया आपका 80 डिग्री और आप दिया हाग का देखिए 40 डिग्री दे रखता बच्चू, यहां पदेगी तर्बोज A, B, C, तदार तर्बोज P, Q, R वेर और और वा compare करेंगे, देगे आपर जो angle A है, वो angle B के equal है, angle B के equal है, 60 डिग्री, angle B equal to angle Q, दिया है, आपका 80 डिग्री दे रखता है, और angle C equal to angle R, यहां दे रखता, 40 डिग्री, देगे आपर दिया हो, कोण आपके बराबर है, compare सकते हैं, जो त्रबोज A, A, B, C है, वो sum group है, प्रिबोज P, Q, R के बराबर, और जो प्रमे बहा गया है, जो प्रमे लगते हैं, A, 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 आने की angle, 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 चीनो angle आपका सुमी क्या है, बराबर हैं संगत, तो जो हैं, बराबर हैं, और यहां पर वे हैं, वांसम प्रमे जो लगाते, तो उसका ज्यान रख प्रमे जो है, संगत कौन ही बराबर हो, जिसे कौन A है, प्रिब, A लिखा हुआ है, B, Q लिखा हुआ है, और C, L बादे के C, L तो आज इस क्रम का भी आपको धान रखना है, अन्यता कोशन आज से आपका रांद हो जाएगा, कि बच्चों, अब आते हैं, इसके सिकेंड साइड में, देखें, आपका A में दिया है, दो इकाई, D, C दिया है, 2.5 इकाई दे रखा है, A, C, 3 इकाई दे रखा है, दूसा सिर्फुज है, T, Q, जिसकी जो लिंद है, 6 इकाई है, Q, R, 4 इकाई है, और P, R, दे रखा है, आपका 5 इकाई है, अब यहाँ पर देखेंगे दे दे तो दिये गए नहीं, यहाँ पास साइडों का कंपर करना है, यानि, S, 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 अनि, ट्रिपेल, S प्रेमर यहाँ पर लगनी है, देखें, आपकार, देखें, A, B, आपान Q, R, 80 value है 2 है QR पर लिए 4 है करेंगे तो 1 by 2 आ जाएगा यहां देखें BC upon PR BC आपका 2.5 और PR किया है 5 पॉइंट अटाएंगे एक जो पर जाएगा 25 बटे 50 cancel करेंगे तो 1 बटे 2 हो जाएगा अदिके AC AC upon PQ AC DR का A निकाई है और PQ दिया 6 है इसको cancel करेंगे एक बटे 2 देखें यहां पर बच्चों जो फुजाओं का अमक्वाद है सबका बराबर है पहले बटे 2 दूसर सौल किया और एक बटे 2 और तीसर सौल किया यह भी एक बटे 2 निकल के आया है अब इसको लिखेंगे कैसे देखेंगे आपका ABC के तरफ चला जाएगा ABC रूट ABC समरूप देखेंगे आपने QR याने QRP हो जाएगा उन्मारा जोआ लिकाना इसा QR आगे वी चला जाएगा क्यों जाएगा आपका QRP अचे करना जाएगा AB लग्यवाद लिया है BC है PR लिखें या इसको RP की लिखेंगे कोई दिकल नहीं है और जाएगे AC है यह उन्मारा जाएगा QP या BQ बात देखेंगे QP लिखेंगे PR की संगल जो है क्या हो गई मराबाट हो गई अपरे में लगए आपकी S यहां यह रखना है कि जैसे आपके समरुमित क्रम लिखा है समरुमित क्रम में वही आपका इदर की दूना जाएगे जो हम इच्छे करके सही कर लिया है ऐसे लिखा सकते समर्डिक क्रम आपक्रण के देखे देखे एल भी गुजा कि वार लिखा हुआ है यह पीजया है आरप भी लिखा देखे आप आरप भी हो गया के अब आप एसी लिखा है देखे एसी लख्योगी आप लेख यहँख़ों ठीक है अब बंच पर हुए आप ले सकते हैं बच्छों अब यहां पर आते हैं इसके इसरे पाइट में जो एलम दिया है गूपन सेविंग दिया है यहां पर कोई इंगल दिया नहीं गया है वच्छों यहां पर हम एसरे में को चेक करेंगे अगर यहां देखते हैं जो एंपी है दो उनिट है तो इकाई है तो दिया मियां पर चाहिए इंट है आपस यह कैसिल हो जाएंगे देखते हैं एंपी अपान दिया टूर बाइफोर है नहीं कि वन बाइट वाजाएगा एलपी और अपान दियाफ ररैखया इलपी दिया थी और डीया अपिरतर से इंसे करेंगे यह यह वन बार पाईक हो जाएगा अब अच्याँ यानि की 227.50 के बच्चों कैंसल नहीं होगा अब यहां पर देखते नहीं कि यहां पर दो तो वैलू सेम हैं यह पीसी वैलू भी अगार एक बटे दो आ जाती तो यह एस एस आपके में लग जाती और दोनों त्रिवोज आपके क्या हो जाते सम्रूप हो जाते यहां पर देखें आप जो त्रिवोज है त्रिवोज जो एल एमवी तद्धा जो त्रिवोज आपका है कि यहां पर जापकाद LMP और TTF हैं दोनों समरूपर नहीं हैं क्योंकि आपको कोई प्रमेद नहीं लग रही है आपको सारे पाड़ करने हैं या आपको होमवर्क है जिनसे इसकोशन बचे हैं यह आप करेंगे अगर कोशन नहीं आता है तो आप हमें फोन के माध्यम से में बताएंगे आज की क्लास बॉर होती थांक्यू